फिलिप्पियों की पत्री को लिखने वाले प्रेरित पौलुस हैं और प्रेरित पौलुस इस पत्री को जब लिख रहे हैं वो जेल में हैं, कारावास में हैं और वहाँ पे वो जेल में होते हुए इस पत्री को लिख रहे हैं। और फिलिप्पी शहर जो था वो मैसेडोनिया में स्थित है और वहाँ का एक प्रसिद्ध शहर था ये और प्राचीन शहर है, बहुत पुराना शहर था। फिलिप के लोगों के पास जो है रोम की नागरिकता थी। रोम की नागरिकता होने के साथ इनको इस बात पे गर्व करते थे। और फिलिप्पियों के शहर में प्रेरित पौलुस अपनी दूसरी मिशनरी यात्रा के दौरान अपनी सेवकाई का आरंभ करते हैं, वहाँ पे शुरुआत करते हैं। हम जब प्रेरितों के काम में पढ़ते हैं अध्याय 16 में, वहाँ पे 6 से आगे के वचनों में हम देखते हैं कि प्रेरित पौलुस जब अपनी दूसरी मिशनरी यात्रा में होते हैं, उन्हें एक व्यक्ति जो मैसेडोनिया का एक व्यक्ति उन्हें दर्शन देता है स्वप्न में, और वहाँ से वो वो सपने में बोलता है कि वो मैसेडोनिया में आके उनकी सहायता करे, उनकी मदद करे। और पौलुस और उनकी टीम फिर मैसेडोनिया के लिए निकलती है। वो त्रोआस में आते हैं, फिर निकापुलिस में होके वो फिलिप शहर में पहुंचते हैं। फिलिप शहर में वो उस समय शहर के बीच में उन्होंने वो अपना सेवकाई शुरू नहीं करते हैं, वो नदियों के किनारे वो वहाँ पे होते हैं और वहाँ पे एक स्त्री उन्हें मिलती है, उसका नाम लुदिया है। और वो स्त्री से वार्तालाप करते हैं उस स्त्री से, और उस स्त्री को उस उनके घराने को प्रेरित पौलुस बपतिस्मा देते हैं। और फिर वो स्त्री जो है वो बोलती है कि फिलिप शहर में वो स्त्री बोलती है कि आप हमारे घर में रहकर अपनी सेवकाई को शुरू करें। वो उन्हें विवश कर लेती है और प्रेरित पौलुस और उनकी पूरी टीम वहाँ पे रुकती है और वहाँ पर वो, वो अपना शुरुआत करते हैं, सेवकाई की शुरुआत वो लुदिया के स्त्री जो थी उनके घर से शुरू करते हैं। इस पत्री को जब हम पढ़ते हैं, जैसे पास्टर सोनू ने अभी जब आराधना से पहले वचन पढ़ा, प्रभु में आनंदित रहो, मैं फिर कहता हूँ आनंदित रहो। प्रेरित पौलुस जब इस पत्री को लिख रहे हैं, इस पत्री का जब पूरा जो इसका विषय है इस पत्री का, हम अपने दुखों में कैसे आनंदित रहें। प्रेरित पौलुस लिखते हैं कि हमारे जीवन में संघर्ष है, चुनौतियां हैं, दुख हैं, आंसू है, ये हम सब अपने जीवन में महसूस करते हैं। हम प्रभु पर विश्वास करते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम सारी चीज़ें प्रभु, हम आनंद ही आनंद होगा, अब हमारे जीवन में आंसू नहीं होंगे, दुख नहीं होगा, पीड़ा नहीं होगी, कष्ट नहीं होगा। उन सा, वो सारी चीज़ें हमें उस सारी चीज़ों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन ये याद रखो कि प्रभु हमारे साथ है, प्रभु हमारे जीवनों में कार्य कर रहा है और प्रभु में हम आनंदित रहें। पूरी अध्याय को जब आप एक से चार तक पढ़ते हैं, आप हर अध्याय में आनंदित हूँ, आनंदित रहो, मैं आनंदित हूँ और रहूँगा भी, ऐसे शब्दों का पौलुस यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं कि हम अपने दुखों में भी कैसे हम प्रभु की ओर अपना फोकस करके हम प्रभु में आनंदित रहें, उस बात को प्रेरित पौलुस लिखते हैं।
समस्याएं इस कलीसिया में हैं, समस्याएं, उन समस्याओं के बीच भी हम कैसे प्रभु में आनंदित रह सकते हैं। प्रेरित पौलुस उस बात को लिखते हैं कि हम अपना ध्यान अपने दुखों के इर्द गिर्द ना हम घूमते रहें, लेकिन हम प्रभु की महिमा के लिए प्रभु की ओर हम अपने ध्यान को लगाए रखें और हम प्रभु के उस आनंद को अपने जीवन में महसूस करें। अध्याय एक के, अ, छब्बीस, बारह से छब्बीस में जब हम पढ़ते हैं, वहाँ पे ऐसा प्रतीत होता है कि प्रेरित पौलुस जो जेल में है, जेल में परिस्थितियाँ उनके साथ कैसे हैं, कैसे, अ, उनके साथ व्यवहार हो रहा है जेल में, उन बातों को यहाँ पे लिखते हैं। अध्याय दो के एक से अठारह में और चार के तीन और चार में जब हम पढ़ते हैं, वहाँ पे लिखते हैं प्रेरित पौलुस, शायद फिलिप के लोगों के बीच में आपसी मतभेद है, उनके बीच में आपसी मनमुटाव है, रंजिशें चल रही हैं और उस वजह से उनके बीच में जो एकता है वो टूटी हुई है, उनके बीच में मनमुटाव है। प्रेरित पौलुस लिख रहे हैं कि वो इन मनमुटाव के बीच को दूर करें, उनके बीच में जो आपसी मतभेद हैं उसको वो दूर करें और एक हो जाएं, एकता में बने रहें। उस बात के लिए प्रेरित पौलुस ने प्रोत्साहित करते हैं। अध्याय तीन में हम पढ़ते हैं, वहाँ पे ऐसा कि उनके बीच में झूठे शिक्षक आ गए हैं, जो कि ये पहली बार नहीं है। हम जितनी भी पत्रियां पढ़ते हैं प्रेरित पौलुस का, प्रेरित पौलुस हर बार ये इन बातों का जिक्र करते हैं कि झूठे शिक्षकों, जो तुम्हारे बीच में झूठे शिक्षक घुसे हुए हैं, उनसे सावधान रहो, उनसे बचे रहो। अध्याय चार में हम देखते हैं, वहाँ पे वो प्रेरित पौलुस लिख रहे हैं कि उनके प्रति चिंता को व्यक्त करते हैं फिलिप के लोगों के लिए, और साथ ही फिलिप के जो लोग थे वो प्रेरित की, प्रेरित पौलुस की आर्थिक रूप से मदद किया करते थे। उन बातों के लिए उनको धन्यवाद दे रहे हैं, उन बातों और चर्च के लिए एक चिंता कर रहे हैं। हम सब को परमेश्वर ने, हम आज जो विशेष है हमारा है कि हम एक स्थानीय कलीसिया होने के नाते हमारा उद्देश्य क्या है। हम, हम सब अपने गांव को छोड़कर, अपने घर को छोड़कर, शायद हम बहुत से लोग हम परिवार के साथ हैं यहाँ पे, लेकिन हम, हम गांव को छोड़कर, सब कुछ छोड़कर हम यहाँ पे क्यों आए हैं? क्या उद्देश्य है, किस लिए हम आए हैं? जीविका चलाने, नौकरी करने के लिए हम आए हैं। एक हमारा यहाँ पे आना, हम ऐसे ही नहीं चलो यार उठ आ गए हैं अब चलो घूम के घूम लेते हैं। हम आए हैं, हमारे उसके लिए एक उद्देश्य है कि हम, अ, नौकरी करें, अपने परिवार को अच्छे से चलाएं, अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सकें, हम उस लिए आए हैं। और लेकिन हम प्रभु पर विश्वास करते हैं, प्रभु ने हमें चुना है, प्रभु ने हमें Yeshu Naam Satsang में रखा है, Gurgaon में रखा है, और इस कलीसिया का उद्देश्य क्या है, क्या चाहता है प्रभु हमसे, क्या चाहता है प्रभु, हमारा उद्देश्य क्या है। हम अलग-अलग बैकग्राउंड से हैं, हमारी बोली भाषा अलग-अलग है, हमारा पहनावा ओढ़ना अलग-अलग है, हमारे कल्चर अलग-अलग है, लेकिन परमेश्वर ने क्यों रखा है हमें यहाँ, क्यों हम सत्संग में आते हैं, क्यों Yeshu Naam Satsang के में प्रभु ने हमें रखा है।
एक क्रिकेट टीम, क्रिकेट कितने लोगों को पसंद है? तकरीबन सबको पसंद है। उस टीम में हर एक सदस्य का एक रोल होता है, होता है कि नहीं होता है? और वो टीम इसलिए है कि वो एक साथ मिलके सामने वाली टीम के साथ खेले, सामने वाली टीम के साथ क्या करे, वो मिलके खेले। अगर उनके बीच में आपसी एकता नहीं है तो वो शायद अपने खेल को अच्छे से प्रदर्शन भी नहीं कर सकते हैं। अगर उनके बीच उ-, उ-, उनका एक साथ होने का एक उद्देश्य है कि वो मिल के सामने वाली टीम के साथ खेलें, सारी टीम के सदस्यों का उद्देश्य है। उसमें ये नहीं है कि, कि किसी एक ने बोला अरे मैं तो बस इंजॉय करने के लिए ना, वो सब अपना जी जान लगा देते हैं क्रिकेट को जीतने के लिए। उसी प्रकार प्रभु ने हमें चुना है, हम प्रभु पर विश्वास करते हैं। प्रभु ने हमें इस शहर में रखा है, Gurgaon शहर में रखा है, Yeshu Naam Satsang में रखा है। उसके लिए भी प्रभु का एक उद्देश्य है। हम बिना उद्देश्य के, हम में से चाहे जो भी हों, हम किसी भी बैकग्राउंड से हैं, किसी भी बोली भाषा के लोग हैं, लेकिन प्रभु का एक उद्देश्य है। आज हम उन्हीं उद्देश्यों पे के बारे में हम सीखेंगे। अध्याय एक के एक पहले वचन से आठ वचन तक, वचन एक हम मैं पढ़ता हूं आप सबके लिए। यीशु मसीह के दास पौलुस और तीमुथियुस की ओर से मसीह में उन सब पवित्र लोगों को जो अध्यक्षों और सेवकों सहित फिलिप में रहते हैं, हमारे पिता परमेश्वर और प्रभु यीशु मसीह की ओर से तुम्हें अनुग्रह और शांति मिले। प्रेरित पौलुस, अ, जब अपना परिचय देते हैं कलीसियाओं के लिए, हम उनका एक स्टाइल है वो कि अपने आप को वो जो हैं वो प्रभु के दास हैं और उसी रूप से वो अपने आप को प्रस्तुत भी करते हैं। उन्होंने अपनी पूरी सेवकाई में, मिनिस्ट्री में उन्होंने क्या हासिल किया उनका जिक्र नहीं करते, लेकिन वो बस ये बताते हैं कि मैं यीशु का दास हूँ, मैं प्रभु यीशु मसीह का गुलाम हूँ और प्रभु ने मुझे ये सेवकाई दी है और मैं वो कर रहा हूँ। हम उनके जीवन में उस नम्रता को, उस दीनता को देखते हैं कि प्रेरित पौलुस उस समय के इतने बड़े लीडर, इतनी चर्च की स्थापना की, अगुओं को तैयार किया, कलीसियाओं में लीडर्स को तैयार किया, लेकिन फिर भी पौलुस अपने आप को एक सेवक के रूप में ही प्रस्तुत करते हैं। उन्होंने क्या हासिल किया है वो नहीं करते, लेकिन उन्होंने क्या पाया है, यीशु मसीह के द्वारा क्या पाया है, वो सेवकाई के बारे में, उस सेवा के पद के बारे में पौलुस अपना जिक्र करते हैं। और साथ ही वो तीमुथियुस को भी वो अपने ही लेवल पे रखते हैं। उसे तीमुथि एक जब, अ, विश्वास में आया, एक बहुत यंग बच्चा था, टीन एज में था अपने, लेकिन उसको भी एक समान दर्जे पे रखते हैं कि यीशु मसीह के, के दास प्रेरित पौलुस और तीमुथियुस की ओर से दोनों को समान दर्जा देते हैं। हम कलीसिया में खड़े हैं, हम सब के, हम सब बैठे हैं यहाँ पे, हम सब का एक दर्जा है कि हम प्रभु यीशु मसीह के सेवक हैं, प्रभु यीशु मसीह के दास हैं हम लोग।
और उनका अभिवादन कि तुम्हें पिता परमेश्वर और प्रभु यीशु मसीह की ओर से अनुग्रह और शांति मिले। पद तीन और चार हम पढ़ेंगे। जब कभी मैं तुम्हें स्मरण करता हूं, अपने परमेश्वर का धन्यवाद देता हूं तथा आनंद के साथ तुम्हारे लिए सदा प्रार्थना करता हूं। प्रेरित पौलुस इस समय फिलिप के लोगों से दूर हैं, वहाँ के विश्वासियों से दूर हैं, जेल में हैं। और अध्याय दो जब आप एक के बारह से आगे में पढ़ते हैं, वहाँ पे परिस्थितियाँ उनके साथ कैसा चल रहा है, उन वो सब दुख है उनको, पीड़ा है, लेकिन उन सब के बीच में भी प्रेरित पौलुस उनके बारे में सोच रहे हैं, फिलिप के लोगों के बारे में सोच रहे हैं और सोचने पर वो उनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं कि प्रभु ने किस प्रकार उनके जीवन में काम किया, किस प्रकार प्रभु उनके जीवनों में कार्य कर रहा है। पौलुस उनके लिए प्रार्थना करते हैं। वो अप, उनका वो दुख में है, लेकिन उस समय जब वो लोगों के बारे में सोच रहे हैं, वो उस, उस, उस समय उस दुख को भूलकर वो परमेश्वर की उस महिमा की ओर देख रहे हैं कि किस प्रकार प्रभु उन्हें इस्तेमाल कर रहा है। कलीसिया, हम सब के लिए एक सवाल, हम कितना अपने भाइयों को बहनों को याद करते हैं जब हम यहाँ, यहाँ से छोड़कर हम अपने घरों में होते हैं। हम कितनी बार हम अपने जो हमारे आसपास बैठे होते हैं या जिन्हें हम जानते हैं, हम कितनी दफ़ा हम पूरे हफ्ते में या पूरे महीने में हम कितनी बार उनको याद करते हैं और उनके लिए प्रार्थनाएं करते हैं। हम, हमारे पास बहाना होगा, भैया हमें समय नहीं मिलता, या भैया हमें लोगों के बारे में पता ही नहीं हम क्या, हमें क्या प्रार्थना करनी है। लेकिन एक चीज हम कर सकते हैं, हम जिसे जानते हैं हम उसके लिए प्रार्थना कर सकते हैं, उसके लिए प्रभु का धन्यवाद कर सकते हैं। प्रभु आप इस भाई को, इस बहन को, इस, इन बच्चों को प्रभु आप इस्तेमाल करें, बढ़ाएं। या हम जिन्हें प्रभु में बढ़ता हुआ देख रहे हैं, हम उनके लिए प्रभु का धन्यवाद कर सकते हैं। धन्यवाद प्रभु, आप इस भाई को, इस बहन को प्रभु जी आप इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रभु जो कार्य प्रभु ने आपके, आपने इसके अंदर शुरू किया है उसे बरकरार रखे। प्रभु ये कभी टूटे ना, कभी हारे ना। उनके बीच में भी जब प्रेरित पौलुस लिख रहे हैं, विवाद चल रहे हैं, शायद वो अलग हो जाएं, वो कलीसिया टूट सकती है, लेकिन प्रेरित पौलुस बोल वहां पे वो कर रहे हैं कि प्रार्थना कर रहे हैं उनके लिए। कलीसिया, हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने मसीह भाई बहन के लिए प्रार्थना करें, एक दूसरे के लिए प्रार्थना करें। इफिसियों की पत्री अध्याय छह अठारह में लिखा है, प्रत्येक विनती और निवेदन सहित पवित्र आत्मा में निरंतर प्रार्थना करते रहो और ध्यान रखो सतर्क रहो कि यत्न सहित सब पवित्र लोगों के लिए प्रार्थना करो। हमारे खुद की प्रार्थनाएँ, हमारी खुद की ज़रूरतें तो हैं, उनके लिए बोल रहा है कि पवित्र आत्मा में निरंतर प्रार्थना करते रहो, लेकिन ध्यान रखो, सतर्क रहो, सब पवित्र लोगों के लिए प्रार्थना करो। कौन है ये पवित्र लोग? किसकी बात कर रहा है पौलुस? ये बात कर रहा है कलीसिया के लोगों के लिए, उन विश्वासियों के लिए जो यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं। प्रेरित पौलुस बोल रहा है सतर्क रहो, तुम उनके लिए प्रार्थना करो, पवित्र लोगों के लिए तुम प्रार्थना करो। हम कितनी प्रार्थनाएँ करते हैं अपने भाइयों के लिए, अपने बहनों के लिए जो मसीह ने हमें दिया है। कितनी मर्तबा हम उन्हें याद करते हैं अपनी प्रार्थनाओं में, या सिर्फ हमारा मिलना संडे को हम आ गए, हमने जय मसीह कर लिया, वहीं तक हम सीमित हैं। प्रभु ने हमें रखा है इस कलीसिया में और उसका उद्देश्य है कि हम एक दूसरे के लिए प्रार्थना करें, एक दूसरे को के बारे में हम सोचें, हम एक दूसरे की प्रभु आप कैस, किस प्रकार आप कलीसिया के अंदर काम कर रहे हैं लोगों के लिए। अब यहाँ पे निरंतर प्रार्थना करने की बात पौलुस जब करता है, थिस्सलुनीके में भी लिखता है कि प्रार्थना में निरंतर लगे रहो। रोमियो की पत्री में लिखता है बारह के बारह में कि प्रार्थना में लौलीन रहो। इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने काम काज छोड़ दें, नौकरियाँ छोड़ दें, बस हम प्रार्थना में लगे रहें। उसका अर्थ है कि हम हर वक्त, हम चाहे अपने ऑफिस में हों, अपने घर में हम काम कर रहे हों, हम हर वक्त प्रभु की, प्रभु से हम प्रार्थना करें, अपने लिए, अपने परिवार के लिए और अपने चर्च के लोगों के लिए, चर्च की उन्नति के लिए, चर्च की बढ़ोतरी के लिए। हमारी प्रार्थनाएँ सिर्फ स्वयं केंद्रित ना रह जाएँ कि हमारी ज़रूरतें, हमारे बच्चे, हमारा, मेरा पति, मेरी पत्नी, मेरे रिश्तेदार, मेरे दोस्त, सिर्फ उतना ही नहीं, लेकिन हमारी प्रार्थना में हमारे लोग, हमारे विश्वासी भाई बहन, Yeshu Naam Satsang के लोगों के लिए हमें प्रार्थना करनी है। और जब हम एक दूसरों के लिए प्रार्थना करते हैं, एक दूसरे के लिए जब हम प्रार्थना करते हैं, प्रभु उस वक्त सिर्फ उनके ही जीवन में नहीं बल्कि उस वक्त हमारे जीवन, जीवनों में भी कार्य करता है प्रभु। कई बार हम सोचते हैं हम क्यों प्रार्थना करें, क्या जरूरत है हमें प्रार्थना करनी है, प्रभु तो सर्वव्यापी है, प्रभु मेरे शब्दों को जानता है, प्रभु मेरी जरूरतों को जानता है, प्रभु ये जानता है कौन सा विश्वासी अपने जीवन में अच्छे से चल रहा है, कौन सा विश्वासी भाई या बहन पाप में पड़ा हुआ है, प्रभु निकालेगा उसे, प्रभु की जिम्मेदारी है ये। लेकिन कलीसिया, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम प्रार्थना करें अपने उस कमजोर भाई बहन के लिए जो पाप में शायद पड़े हुए हैं, और उनके लिए भी जो अपने विश्वास में अच्छे से बढ़ रहे हैं। और जब हम प्रार्थना करते हैं, हम उन प्रार्थनाओं के द्वारा हम प्रभु के उस उद्देश्य को पूरा कर रहे होते हैं जिस, जिसके लिए प्रभु ने हमें यहाँ पे रखा है।
कई बार हमारे आपसी कलीसियाओं में भी हम देखते हैं कि एक दूसरे के साथ हमारा आपसी शायद कुछ गलत फहमियां या कुछ ऐसी बातें जो हमारे बीच में विभाजन को लेकर आती है, और हम उस भाई के लिए, उनके लिए हम कई बार हम प्रार्थना ही नहीं कर पाते। कारण क्या है कि उस भाई ने मुझे ऐसा कैसे बोल दिया, उन्होंने हमें ऐसा कैसे बोल दिया, हम नहीं कर पाते प्रार्थना। लेकिन उस विभाजन को भी अगर हमारे बीच से दूर करना है, हम अपनी सामर्थ्य, अपनी बुद्धि से, अपने तरीके से हम नहीं कर सकते। हमें उस हमारे आपसी जो आपसी बीच आपसी में जो हमारे मनमुटाव हो गए हैं, मतभेद चल रहे हैं, उसके लिए भी हम प्रार्थना करें ताकि प्रभु का प्रेम हमारे बीच में बना रहे। प्रभु के एक दास हैं जेम्स बॉयस, वो इस प्रकार कहते हैं कि कलीसियाओं में विभाजन है, लेकिन अगर, अगर वो विभाजन खत्म हो सकता है यदि कलीसिया के लोग आपस में एक दूसरे के लिए प्रार्थना करना शुरू कर दें। उनका मतलब कि हर एक कलीसियाओं में कुछ ना कुछ तो आपको देखने को मिलेगा, लेकिन वो लिखते हैं कि 90% वो विभाजन खत्म हो जाएगा अगर आप एक दूसरे के लिए प्रार्थना करना शुरू कर दें। हमें प्रार्थना करनी है एक दूसरे की जरूरतों के लिए, एक दूसरे की उन्नति के लिए। हमें प्रार्थना करनी है जो विश्वास में कमजोर हैं, जो पाप में पड़े हुए हैं, और हमें प्रार्थना करनी है कि हमारी आपसी भाईचारा हमारा खत्म ना हो जाए, कि हम बस प्रभु के लिए हम चर्च आ रहे हैं, हमें लोगों के लिए हम नहीं आ रहे हैं, वो नहीं होना है। प्रभु ने रखा है, उसका उद्देश्य है हम मिल के रहें और एक दूसरे के लिए हम लगातार प्रार्थना करते रहें। पहली बात जो हम सीखते हैं 3 और 4 से कि हमें एक दूसरे के लिए हमें प्रार्थना करना है। प्रभु ने जो किया है, जो प्रभु कर रहा है, उनके लिए धन्यवाद देना है और हमें प्रार्थना करना है। वचन 4 और 7 हम पढ़ते हैं, क्योंकि पहले ही दिन से आज तक तुम सुसमाचार में मेरे सहभागी रहे हो। मुझे इस बात का निश्चय है कि जिसने तुम में भला कार्य आरंभ किया है वही उसे मसीह यीशु के दिन तक पूर्ण भी करेगा। तुम्हारे विश्वा-, तुम्हारे विषय में मेरा ऐसा विचार करना सर्वथा उचित है, क्योंकि तुम मेरे मन में बसे हो, इसलिए कि तुम सब मेरी कैद में सुसमाचार की रक्षा और उसके, अ, पुष्टिकरण में मेरे साथ अनुग्रह में सहभागी हो। प्रेरित पौलुस उनके लिए धन्यवाद दे रहा है कि किस प्रकार तुम पहले ही दिन से तुमने सुसमाचार सुना और सुसमाचार के सुनने के बाद बैठे नहीं रहे, लेकिन पौलुस के साथ वो सुसमाचार में सहभागी हो गए। पौलुस के साथ पौलुस की सेवकाई में वो जुड़ गए। वो ये इंतजार नहीं कर रहे थे कि हम और विश्वास में अपने मजबूत हो जाएं और हम बढ़ जाएं।
और हम दो चार दस साल और अच्छे से वचन का ज्ञान हासिल कर ले, कोई डिग्री ले लें, फिर हम प्रभु के वचन सुसमाचार का प्रचार करेंगे। वहां लिखा है कि पहले ही दिन से तुम सुसमाचार में मेरे सहभागी हो गए। उन्होंने वचन को सुना और सुनकर सिर्फ अपने तक नहीं रखा, पौलुस के साथ वो जुड़ गए। शायद उन्हें नहीं समझ में आया हमें कैसे करना है, क्या करना है, कहाँ जाएं हम करने के लिए, लेकिन वो पौलुस के साथ जुड़ गए, क्योंकि पौलुस जैसा कर रहा था वैसा ही वो लोगों के, वो उसके साथ देखकर कर सकें। उन्होंने सुसमाचार सुना और उस सुसमाचार का कार्य में वो लग गए, सुसमाचार के कार्यों में वो रग-, लग गए। प्रभु ने हमें इसलिए नहीं रखा है कि हम सिर्फ साप्ताहिक सभाओं में भाग लें या चर्च के किसी विशेष प्रोग्राम में आके हम भाग लें, सिर्फ उसी लिए नहीं रखा है। प्रभु ने हमें रखा है कि हम मिलकर कार्य करें, मिलकर सुसमाचार के कार्यों को करें, लोगों तक पहुंचे। बहुत से ऐसे लोग हैं हमारे आस पड़ोस में जो प्रभु को नहीं जानते, जो प्रभु से दूर हैं। हमारी जिम्मेदारी है इस Gurgaon शहर में रहने के लिए रह, हम रह रहे हैं, हमारी जिम्मेदारी है कि हम उन तक जाएं। सुसमाचार सुन लिया, विश्वास में हम बढ़ रहे हैं, दस साल हो गए, पांच साल हो गए, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, लेकिन क्या हम उस सुसमाचार को हम प्रचार कर रहे हैं या हम अपने तक सीमित हैं? वो सुसमाचार के प्रचार में लग गए, वचन को सुना, सुसमाचार के प्रचार करने में लग गए। और सुसमाचार की सेवा करना ये आसान नहीं होगा कलीसिया। ये ऐसा नहीं होगा कि आप गए, आपने सुसमाचार सुना दिया और लोग विश्वास में आ गए, ऐसा नहीं होगा। लोग आपको, आपके बारे में बुरी भली बातें बोलेंगे, वो पागल हो गया है ना, मूर्ख है, विरोध करेंगे, सताव करेंगे, बहुत कुछ करेंगे। लेकिन याद रखें कि हम प्रभु के सेवक हैं और प्रभु के सेवक, एक दास का वही काम है जो प्रभु की आज्ञा होती है, जो मालिक की आज्ञा है वही सेवकों की करनी होती है। हम अपनी मनमर्जी, अपना, अपना मन चाहा हम नहीं कर सकते। और जो लिख रहा है, इस पत्री को लिखने वाले प्रेरित पौलुस, वो खुद हम देखते हैं जब हम पत्रियों को पढ़ते हैं, खुद वो इस सुसमाचार के कारण ही वो खुद सताया जा रहा था। उस प-, प्रेरित पौलुस बहुत पढ़ा लिखा इंसान था, वचन का बहुत अच्छा ज्ञान था उसे, लेकिन फिर भी उसे सताया जा रहा था। क्यों सताया जा रहा था? सुसमाचार के कारण। उससे पहले किसी की मजाल जो पौलुस को आकर उसके उंगली उठाए उसके ऊपर, एक अधिकारी था, उसके लोग उसकी हुक्म मानते थे, लेकिन सुसमाचार के कारण अभी वो खुद सताया जा रहा है। क्यों? क्योंकि वो परमेश्वर के वचन का प्रचार कर रहा है।
ये आसान नहीं होगा, दुखों से भरा होगा सुसमाचार का प्रचार करना, प्रभु की सेवा करना, लेकिन ये हमारी सेवा है कि हम उसके, उस सेवा में हम भाग, जब हम प्रभु ने हमें चुना है, हम उस सेवा को हम पूरा करें। दूसरा तिमुथी चार के पन-, पांच में ऐसे लिखा है कि सब बातों में सावधान रहे, दुख उठा, सुसमाचार का प्रचार कर और अपनी सेवा पूरी कर। प्रेरित पौलुस लिखते हैं तिमुथी को कि सावधान रहे, सारी बातों में क्या करो, सावधान रहो। फिर लिखते हैं कि दुख उठा, सुसमाचार का प्रचार कर और प्रभु की सेवा को पूरी कर, अपनी सेवा पूरी कर। हमें सावधान भी रहना है, दुख भी उठाना है, सुसमाचार का प्रचार करना है, और वही है सेवा पूरी करनी कि उस सुसमाचार को प्रचार करके हम अपनी सेवा को पूरी करें। Yeshu Naam Satsang के लोग हम, हम सुसमाचार का प्रचार करें और अपनी सेवा को पूरी करें। दुख उठाना पड़ेगा हमें। फिलिप्पियों इसी में हम एक के उनतीस में देखते हैं, क्योंकि मसीह के कारण हमें यह अनुग्रह हुआ है कि हम उस पर केवल विश्वास ही ना करें वरन उसके लिए दुख भी उठाएं। ये दुख उठाने का भी अनुग्रह हमें प्राप्त मिला है कि हम सिर्फ विश्वासी बन के ना रहें, सिर्फ हम विश्वास करें वहीं तक सीमित ना रहें, लेकिन हम मसीह के लिए दुख उठाने वाले भी बने। और हमें दुख प्रचार करना है, से-, सेवकाई करनी है, प्रचार करना है, प्रभु के वचन को फैलाना है, लेकिन साथ ही साथ हमें उसकी रक्षा भी करनी है। हमारे मन में सवाल आएगा, हम सुसमाचार की रक्षा कैसे करें? सुसमाचार तो हमें बचाता है। जब हम सुसमाचार को सुनते हैं, सुस-, हम प्रभु पर विश्वास करते हैं और उसके द्वारा हम, हम बचाए जाते हैं। लेकिन अध्याय स-, अ, वो एक के सात में जब हम पढ़ते हैं, वचन सात में पढ़ते हैं, वहां पे लिखा है कि तुम्हारे विषय में मेरा ऐसा विचार करना सर्वथा उचित है, क्योंकि तुम मेरे मन में बस गए हो, इसलिए कि तुम सब मेरी कैद में सुसमाचार की रक्षा और उसकी पुष्टिकरण में मेरे साथ अनुग्रह में सहभागी हो गए हो। उनके बीच में गलत शिक्षाएं हैं, झूठी शिक्षाएं हैं। उन, उन शिक्षाओं के लिए वहां पे बोल रहा है कि तुम, मैं कैद में हूं, लेकिन तुम सही शिक्षा में तुम बने रहे और तुम गलत शिक्षाओं में नहीं पड़े, तो तुम्हारे बीच में झूठे लोग उठ खड़े हुए, तुम उनकी बातों में नहीं फंसे, लेकिन सुसमाचार का तुम सही रीति से सुसमाचार को प्रस्तुत करते हुए तुमने उसकी रक्षा की है। हमें सुसमाचार प्रचार करना है, हमें वचन को पढ़ना है, वचन का ज्ञान होगा तभी हम कर पाएंगे, और सुसमाचार की रक्षा भी तभी हम कर पाएंगे जब हमें इस सत्य वचन, हमें प्रभु के इस वचनों का जब हमें ज्ञान होगा।
अगर हमें ज्ञान नहीं है, कोई भी कुछ भी आके हमें सिखा के चला जाए, अगर हमें पता नहीं है कि प्रभु का वचन ऐसा कहता है और वो कुछ आकर हमें कुछ झूठे शिक्षक हमें कुछ आके कुछ गलत सिखा के चले जाएं, अगर हमें पता ही नहीं है, हम उनकी बातों पर विश्वास कर लेंगे, हम उनके विश्वास पर हम विश्वास करने लगेंगे। लेकिन सावधान रहें, हमें सुसमाचार का प्रचार करना है, रक्षा करनी है, हमें वचन का ज्ञान होना बहुत जरूरी है। आज सुसमाचार पर चारों तरफ से हम उंगली उठाया जा रहा है, आवाज उठाया जा रहा है, सुसमाचार को दबाया जा रहा है, आए दिन हम देखते हैं। और ये दो तरीके से, एक बाहरी रूप से, एक भीतरी रूप से, दो तरीके से सुसमाचार की सत्यता पर सवाल उठाया जा रहा है। बाहरी लोग से वो लोग जो सुसमाचार को नहीं जानते, जो प्रभु पर विश्वास नहीं करते, वो लोग हैं। हम चारों तरफ देखते हैं, कलीसियाओं को तोड़ा जा रहा है, पास्टरों को मारा जा रहा है, कलीसियाएं बंद की जा रही है, पास्टरों के को जेल में डाला जा रहा है। क्यों? सुसमाचार के लिए, सुसमाचार के प्रचार करने के लिए। उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया है, कोई मर्डर नहीं किया है, लेकिन एक ही कारण है कि वो सत्य का प्रचार कर रहे हैं। सुसमाचार की सत्यता का विरोध हो रहा है। और दूसरी तरफ से वो लोग जो विश्वासी तो हैं लेकिन झूठे हैं, वो झूठे शिक्षक, झूठे भविष्यवक्ता, झूठे प्रचारक जो कलीसिया के अंदर ही झूठ को फैला रहे हैं, कलीसिया के बीच में ही जो झूठी शिक्षाओं का प्रचार कर रहे हैं, हमें उनसे भी सतर्क रहना है। यीशु मसीह खुद कहते हैं बाहरी लोगों के लिए कि लोग मेरे कारण तुम्हें सताएंगे, तुम्हें सताया जाएगा, लेकिन उनसे सावधान रहो जो झूठे प्रचारक हैं, झूठे नबियों से सावधान रहो, झूठे शिक्षकों से सावधान रहो। प्रभु खुद उनसे सावधान रहने के लिए बात करता है। और सावधान हम तभी रह पाएंगे जब हम, हमें सत्य का ज्ञान होगा, जब हम सत्य को अच्छे से हम समझ लेंगे, सत्य को हमें, सत्य हमें अच्छे से पता होगा, तभी हम गलत शिक्षाओं का को हम समझ पाएंगे। नहीं तो कोई भी आया, सताव होगा वो समझ में आ जाएगा, कोई आके हमें बुरा भला बोलेगा, कोई हमारा, हमारे बीच में आके तोड़ फोड़ करेगा, समझ में आ जाएगा कि सताव हो रहा है। लेकिन अगर झूठी शिक्षा कोई हमारे बीच में फैला रहा है, अगर हमें नहीं पता है सच्ची शिक्षा, तो हम, हम उसको समझ भी नहीं पाएंगे, उसी पर विश्वास कर लेंगे। हम चारों तरफ देख रहे हैं, यूट्यूब पे भरे हुए हैं प्रचारक, अच्छे भी प्रचारक हैं लेकिन झूठों से भी भरा हुआ है।
यूट्यूब पे चर्च चल रहे हैं, वो प्रभु की सत्यता पर विश्वास, उनको सत्य नहीं पता, बस वो चिन्हों चमत्कार पर वो लगे हुए हैं। कलीसिया, हमें ऐसा नहीं बनना है, हमें प्रभु के वचनों का ज्ञान होना है और हम तभी सुसमाचार की सेवा कर पाएंगे जब हमें सुसमाचार पता हो, सुसमाचार का हमें ज्ञान हो, वचन का ज्ञान हो हमें, और तभी हम सुसमाचार की रक्षा कर पाएंगे जब सही शिक्षा हमें पता हो। दूसरी बात जो हम सीखते हैं कि हमें इस कल-, एक कलीसिया का होने का उद्देश्य है, स्थानीय कलीसिया का उद्देश्य है एक दूसरे के लिए प्रेम करना। और दूसरा जो हम सीखते हैं कि स्थानीय कलीसिया का उद्देश्य है कि अपने स्थानीय कलीसिया के अगुओं के साथ मिलकर वो सुसमाचार की सेवा करे और सुसमाचार की रक्षा करे। ये किसी एक का काम नहीं है, सिर्फ वो पास्टर का काम नहीं है, लीडर का काम नहीं है, ये पूरे चर्च का, का काम है कि हम सुसमाचार की सेवा करें। प्रभु के हम सेवक हैं और प्रभु ने हमें इसलिए रखा है। वचन छह पढ़ते हैं, मुझे इस बात का निश्चय है कि जिसने तुम में भला कार्य आरंभ किया है वही उसे मसीह यीशु के दिन तक पूर्ण भी करेगा। जो सुसमाचार का काम वो कर रहे हैं, जो सुसमाचार की सेवकाई वो कर रहे हैं, पौलुस बोल रहे हैं कि मुझे निश्चय है, ये पता है, मुझे निश्चय है कि प्रभु उसे पूरा करेगा। जो काम आप वो कर रहे हो, जो सेवकाई कर रहे हो, हम जो कुछ करते हैं, जो कुछ कर रहे हैं प्रभु के लिए, प्रभु पर विश्वास रखते हुए हम ये करते रहे कि उस काम को क-, शुरू जो परमेश्वर ने किया है हमारे, हमारे द्वारा, वो काम हमारा नहीं है, वो सेवा हमारी नहीं है, वो प्रभु का काम है, प्रभु की सेवा है और प्रभु उसे ऐसे ही नहीं जाने देगा, प्रभु उसे पूरा करेगा। मसीह के दिन तक, मसीह के आने पर वो उन कार्यों को पूरा करेगा। कई बार हम शायद सालों से हम लोगों को सुसमाचार सुना रहे हैं, लोगों को, आ, प्रभु के बारे में बता रहे हैं, प्रभु के प्रेम के बारे में बता रहे हैं, शायद किसी एक को भी हम उनमें से नहीं देखते कि वो विश्वास में आ गए हों। हम सब मनुष्य हैं, हमारे जीवन में शायद हम उन इन बातों को देख के कि प्रभु हम कर तो रहे हैं लेकिन कोई बदलाव ही नहीं आ रहा है। शायद कई बार आपस में हम कलीसिया के बीच में भी हम, हमारे बीच में कुछ ऐसा चल रहा है जो काफी साल हो गए वो सुधर ही नहीं रहा है, लेकिन हम अपना काम करते रहें, हम एक दूसरे के साथ मेल मिलाप करना, प्रभु के वचन का प्रचार करना हम कर, करते रहें और लोगों के जीवन में काम करना वो प्रभु का काम है, क्योंकि वो काम हमारा नहीं है, वो मर्जी हमारी नहीं है, वो प्रभु की, प्रभु का काम है और प्रभु की मर्जी है।
हम निराश ना हो, थक ना जाएं, लेकिन हम इस सुसमाचार के कार्य को हम प्रचार करते रहें, लोगों तक सुनाते रहें। हमारी जिम्मेदारी ये नहीं है कि हमने सुसमाचार सुनाया और वो विश्वास में आ ही जाएगा, लेकिन हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम सुसमाचार की सत्य को हम प्रचार करते रहें, उन लोगों तक हम जाते रहें जो वचन, जो प्रभु से दूर हैं, जिन्होंने सुसमाचार को नहीं सुना। हमारी ये जिम्मेदारी है और प्रभु, प्रभु अपना काम करेगा। प्रभु, प्रभु को जो करना है वो प्रभु करेगा। हमें जो करना है हम वो करते रहें। हमें भला काम हम करते रहें, सुसमाचार का प्रचार, सुसमाचार की सेवकाई हम करते रहें और प्रभु बदलाव लेकर आएगा। वो काम प्रभु का है और वो काम हमारे समय पर नहीं, हम, हम जैसा चाहें वैसे नहीं होगा, वो प्रभु जैसा चाहेगा, प्रभु जब चाहेगा तब वो पूरा होगा। बस हमें थकना नहीं है, हारना नहीं है, हमें बस लगे रहना है, लगे रहना है, लगे रहना है, लगे रहना है। दूसरा थिस्सलुनीकी दो अध्याय दो के पहले वचन में लिखते हैं इस प्रकार प्रेरित पौलुस, हमारा तो हे भाइयों तुम स्वयं जानते हो हमारा तुम्हारे पास आना व्यर्थ नहीं हुआ। प्रेरित पौलुस वहां पर सेवकाई कर रहे हैं और वहां पे सेवकाई किया और उनके जीवनों में बदलाव आया। उन बदलावों को देखकर प्र-, पौलुस बोल रहे हैं कि हम तुम्हारे पास हम सुसमाचार की सेवकाई के लिए आए और हमारा तुम्हारे पास आना व्यर्थ नहीं हुआ है, तुम इस, इस बात का स्वयं गवाह हो। क्यों? क्योंकि उनके जीवनों में सुसमाचार के द्वारा परिवर्तन आया। उससे पहले ये सताए जा रहे थे, प्रेरित पौलुस सताया जा रहा था, इन पर इन्हें सताया जा रहा है। वो उनके पास चुनाव था, वो छोड़ देते कि प्रभु हम पर सताव हो रहा है, हम कहीं और जाते हैं, लेकिन उन्होंने वो किया जो प्रभु का चाहता है, जो प्रभु हमसे चाहता है। उन्होंने सुसमाचार का प्रचार किया और प्रभु ने उनको वो उस कार्य को पूरा किया। थिस्सलुनीकी कलीसिया में लिखा है कि वो, वो इस प्रकार उनके जीवन में परिवर्तन आया कि उन, वो उनका वो प्रेम के लिए परिश्रम करते हैं, उनके कार्यों में उनका विश्वास दिखता है, उनके प्रेम में उनका विश्वास दिखता है, उनके परिश्रम में उनका विश्वास दिखता है। और वहां लिखा है कि पहले अध्याय में जब आप पढ़ेंगे कि वो दूसरे लोगों के लिए उदाहरण का उदाहरण बन गए थे उस कलीसिया के लोग। पौलुस अगर थक के बैठ जाता, हार के बैठ जाता, तो शायद उनके जीवन में परिवर्तन नहीं आता। परिवर्तन आया क्योंकि पौलुस लगा रहा। हम भी लगे रहें और प्रभु का काम है, प्रभु अपने कार्य को सही समय पर, सही, सही समय पर सही लोगों पर प्रकट करेगा। प्रभु ने जिन्हें चुन लिया है, अगर हम सुसमाचार सुना रहे हैं, हमने दस लोगों को सुना दिया, एक भी नहीं हमारे बीच में दिख रहा है, लेकिन उस उन बात को देखकर हम थक ना जाएं, हार ना जाएं। प्रभु ने अगर किस उद्धार के लिए चुन लिया है, उन दसों में से वो शायद एक को या दो को वो चुन लेगा, लेकिन हम अपना काम करते रहें, हम अपना काम करते रहें, प्रभु को अपना काम करने दें।
प्रभु अपने समय पर अपने काम को करेगा। हम इस पद से जो सीखते हैं कि परमेश्वर की प्रभुता पर विश्वास करना है, प्र-, परमेश्वर की प्रभुता पर विश्वास करना है कि जो कार्य उसने हमारे जीवन में शुरू किया है उसे पूरा करने के लिए वो सामर्थ, सामर्थी है। उसके अंदर वो सामर्थ है कि उस कार्य को वो पूरा करेगा। बस हम जो, हमारी जो जिम्मेदारी है हम उसे करते रहें। वचन 8 पढ़ते हैं, परमेश्वर इस बात में मेरा साक्षी है कि मैं मसीह यीशु के प्रेम से तुम सबके लिए कितनी लालसा करता हूं। प्रेरित पौलुस का उस कलीसिया के साथ एक बहुत ही गहरा संबंध है। प्रेरित पौलुस उस कलीसिया के साथ जुड़े हुए हैं बहुत ही करीब से, और वो लिखते हैं कि वो किस प्रकार वो उनसे प्रेम करते हैं। और वो अपना प्रेम नहीं कि मैं दिल से तुम्हें प्रेम करता हूं, वो प्रेम नहीं लिखते हैं। वो लिखते हैं कि मसीह यीशु के द्वारा, यहां पे लिखा है ऐसे कि मसीह यीशु के प्रेम से तुम सबके लिए कितनी लालसा करता हूं। कि वो ये नहीं कि सा-, हमारे प्रेम में, हमारे प्रेम में छल कपट हो सकता है, स्वार्थ हो सकता है, लेकिन मसीह का, मसीह के प्रेम में कोई छल कपट नहीं है। वो लिखता है कि जैसे मसीह ने प्रेम किया है वैसा म-, उसी, उसी मसीह के प्रेम के द्वारा हम आ-, तुमसे प्रेम करते हैं। फिलिपियों के लोगों, हमें एक दूसरे से प्रेम करना है जैसे मसीह ने हमसे प्रेम किया। हमें एक दूसरे से प्रेम करना है जैसा मसीह ने हमसे किया है। मसीह यीशु के जैसा प्रेम करना है, निष्कपट प्रेम, बलिदानी प्रेम, त्याग का प्रेम, वो प्रेम करना है हमें। थिस्सलुनीकी की कलीसिया में लिखते हैं प्रेरित पौलुस अध्याय 2 के 8 में, अ, उस इस प्रकार लिखते हैं कि उनकी देखभाल उतनी ही कोमलता से की है जैसे एक माँ अपने दूध पीते बच्चों से करती है। हम तुम्हें ना केवल परमेश्वर का सुसमाचार सुनाए वरन अपने प्राण को भी दे दें, क्योंकि तुम हमारे लिए अत्यंत प्रिय हो गए हो। प्रेम करने का एक उदाहरण यहाँ पे देते हैं। यहाँ पे लिखते हैं थिस्सलुनीकी कलीसिया में कि हम एक माँ जैसे अपने बच्चे को, दूध पीते बच्चे को जैसे लालन पालन करती है, जैसे वो उसे संभाल के रखती है, वैसे ही हमने तुमसे प्रेम किया है। और इस, इसलिए नहीं प्रेम किया, आगे, आगे का जब थिस्सलुनीकी में आगे आप पढ़ोगे वहां पे पिता के प्रेम के बारे में भी पौलुस जिक्र करते हैं कि एक पिता के समान हमने, हमें शुद्धता के साथ तुम्हें वचन सिखाया है। और वहां पे लिखते हैं कि ह-, आप, तुम हमारे लिए इतने प्रिय हो गए हो कि हम अपने जान भी दे देंगे तुम्हारे लिए। ये बात याद दिलाता है यीशु मसीह, परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया, उसने क्या किया, क्या किया, अपना इकलौता पुत्र हमारे लिए दे दिया। प्रेरित पौलुस, प्रेरित पौलुस के शब्दों में वही देखते हैं कि हम तुमसे इतना प्रेम करते हैं कि हम अपना ज-, अपनी जान देने के लिए भी हम तैयार हैं तुम्हारे लिए।
प्रेम सिर्फ कहने से नहीं, वो, वो भावनाओं में हमारे दिखना चाहिए, हमारे कार्यों में दिखना चाहिए। कई बार हमें एक दूसरे से प्रेम करने के लिए हमारी, हमें जो बहुत सी बातें पसंद होंगी हमें त्यागना पड़ेगा। हम जो करने के लिए आज़ाद हैं, शायद हमारे किसी मसीह भाई बहन को वो बात पसंद नहीं, उस वजह से हम प्रेम नहीं कर पा रहे हैं। हमें अपने जीवन से उस बात को त्यागना पड़ेगा ताकि हम अपने मसीह भाई के बहन के साथ हम एक प्रेम के साथ रह सकें। जैसे मसीह ने हमसे प्रेम किया, उस प्रेम को ताकि हम दिखा सकें। हमारा प्रेम छल कपट वाला हो सकता है, हमारा प्रेम स्वार्थी हो सकता है, लेकिन अगर हम प्रभु के प्रेम को याद करते हुए हम देखें तो हम उसमें स्वार्थ नहीं है। प्रभु के प्रेम में स्वार्थ नहीं है, प्रभु के प्रेम में छल कपट नहीं है। उसने अपने फायदे के लिए हमसे प्रेम नहीं किया, हमारे फायदे के लिए ताकि हम बचाए जाएं, इसलिए हमसे प्रेम किया। और जब हम उसके, उसके प्रेम को याद करते हुए जब हम, हम दूस-, दे-, दूसरों को देखेंगे, अपने मसीह भाई बहनों को, तभी हम वो सच्चा प्रेम कर पाएंगे, तभी हम मसीह के जैसा प्रेम कर पाएंगे जब हम मसीह के प्रेम को अपने जीवन में अनुभव करेंगे। चार बातें हमने सीखी कि हमें एक स्थानीय कलीसिया होने का उद्देश्य है कि हम एक दूसरे के लिए क्या करें, प्रार्थना करें। स्थानीय कलीसिया होने का उद्देश्य है कि हम अपने स्थानीय अगुओं के साथ मिलकर सुसमाचार की सेवा करें और क्या करें, रक्षा करें। और वो सेवा और रक्षा तभी हम कर पाएंगे जब सुसमाचार का ज्ञान होगा हमें। अगर सुसमाचार का ज्ञान ही नहीं है, पर हमें वचन का ज्ञान ही नहीं है, वचन का नॉलेज ही नहीं है, हम नहीं कर सकते। इसका मतलब हमें सु-, परमेश्वर के वचन के साथ जुड़ा रहना होगा, परमेश्वर के वचन को पढ़ना होगा। तीसरी बात हम सीखते हैं कि हम परमेश्वर की प्रभुता पर विश्वास करें, भरोसा रखें। जो कुछ प्रभु ने, जो कुछ, जो कुछ प्रभु हमारे द्वारा करवा रहा है, हमारे जीवनों में जो कुछ प्रभु कर रहा है, चाहे हम उसकी सेवा के लिए कर रहे हैं, जो कुछ भी हम कर रहे हैं, उस पर भरोसा रखते हुए हम करें कि प्रभु ने इस कार्य को शुरू किया है, ये प्रभु का कार्य है, प्रभु की योजना है, प्रभु की इच्छा है और प्रभु उसे पूरा भी करेगा। और प्रभु हमारी, हमारे समय पर हमारी योजना के अनुसार कार्य नहीं करता, हमें उसकी योजना के अनुसार कार्य करना है। प्रभु अपने तरीके से अपने समय पे कार्य करता है। और चौथी बात जो हम देखते हैं कि हमें एक दूसरे को मसीह के जैसा प्रेम करना है। जैसा मसीह ने हमसे प्रेम किया वैसा हमें प्रेम करना है। जैसे मसीह ने अपने आप को दे दिया, शायद हमें भी बहुत सी चीज़ों का बलिदान करना पड़ेगा ताकि हम मसीह के प्रेम को दिखा सकें। आइए अपने जगहों पे खड़े हो जाएं।